इंडिया में हर एक मिनट में चार लोग हार्ट अटेक एक्स्पिरियन्स करते हैं वो भी जान लेवा पर लोगों ने इस दिल की कभी नहीं सुनी तूछो क्यों क्यों क्योंकि इन लोगों का एज गुरूप 30 साल से 50 साल का था इसे 8-10 हाथ से देखने के बाद लोगों ने बेचारे इस दिल की आप जाके सुनी है और चुकि फिट लोगों को भी हार्ट अटेक्स आ रहे हैं तो कहीं अगला नंबर आपका तो नहीं डरो मत ये scientific और awareness वीडियो है पर सवाल ये है कि हाल फिलाल यंग इंडियन्स जो हार्ट अटेक्स से लगातार अपनी जान गवा रहे हैं क्या वो कोरोना वैक्सीन की वज़े से है क्या वो जिम जाने की वज़े से है या असलियत कुछ और ही है और हाँ लास्ट मैं इस बारे में भी बात करेंगे सबसे पहले medical 3D animation से समझो की heart attack होने पर exactly कौन सी नस में क्या हो रहा है देखो ये आपका heart यानी दिल है और इसका काम है nutrients और oxygen rich blood को पूरी body में supply करना और supply कैसे करेगा इस तरीके से blood को pump करके ये कुछ ऐसा ही है जैसे आपके घर में लगी हुई water motor पानी को pump करके उपर टंकियों में चड़ाती है खेर आपके heart का ये left ventricle main pumping chamber है जब ये ऐसे contract करता है यानी पिचकता है तो blood इस aota से होता हुआ आपकी body में चला जाता है ये aota और कुछ नहीं बस large artery है आशान भासा में कहूँ तो आपके दिल से जुडा हुआ एक pipe है जो आपकी body में खून भेजता है मुद्य की बात ये है कि aota से connected है ये coronary arteries जो वापस आपके heart से जुड़ी हुई है और आपके दिल ने जस्ट अभी जो blood pump किया था वो ही nutrients और oxygen rich blood वापस इन coronary arteries से आपके heart तक पहुचेगा और आपके heart muscles को help करेगा ना function करने में अरे घर में जो motor लगी है वो तो भाई बिजली से चल रही है और पानी को टंकी में भेज रही है लेकिन heart तो बिजली से नहीं चलेगा तो इसके pumping mechanism को maintain करने के लिए ये oxygen और nutrients rich blood इन coronary arteries के थुरू वापस heart की muscles को मिल जाता है ताकि दिल धड़कता रहे इतना समझ आ गया तो अब ये भी समझो कि heart attack के time exactly होता क्या है heart attack के समय ये जो coronary arteries है ये block हो जाती है बस इनके block होने को ही heart attack बोला जाता है जो है atherosclerosis घबराव मत medical language में इन arteries के block होने को ही atherosclerosis बोल दिया जाता है पर इस वीडियो के title को मद्य नजर रखते हुए अभी भी हमें ये पता लगाना है कि आजकल यंग इंडियस में ये arteries आखिर क्यों block हो रही है देखो ये आपकी coronary artery है इसमें ये blood flow हो रहा है को better समझाने के लिए मैं कुछ real life examples को साथ लेके चलता हूँ 10 अगस्त 2022 को comedian राजु स्रीवास्तफ को जिम में heart attack आता है और धीरे-धीरे market में खबर फैल जाती है कि भईया जिम मत जाओ जिम जाने से तो heart attacks आ रहे हैं लेकिन क्या इस बात में जराभी सच्चाई है तो राजु स्रीवास्तफ सर को जिम में heart attack क्यों आया ध्यान से समझो कोई भी इंसान जब जिम में workout करता है तो उसकी body में blood तेजी से pump करता है और prescribed limit को cross करके high intensity workout करने पर ये जो arteries की walls हैं ये rapture हो सकती है और कुछ इस तरीके से plaque in arteries को block कर देगा जिससे heart muscles तक oxygen ना पहुच पाने से heart beat करना बंद कर देगा तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि आप जोर नगा के exercise करोगे तो आपकी arteries भी रप्चर हो जाएंगी और आपको भी heart attack आएगा तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि रितिक रोशन और जोन अब रहें का trainer Chris Grethin जब कहता है कि last rep में अपनी पूरी जान डाल दो तो वो गलत है And so I would train to absolute failure meaning that I couldn't do one more rep even if my life depended on it around 50 repetitions तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि Milka Singh और Dara Singh को अपना आइडल मान के आप extreme level पर exercise मत करो और छुई मुई की तरह 5-5 के डंबल मार के gym से वापस आ जाओ No, सुनो ध्यान से समझो इधर हो क्या रहा है खाल फिलाल में जितने भी celebrities heart attack से मरे हैं उनके बारे में हमको बस ये पता है कि वो जिम में थे, exercise कर रहे थे और heart attack आ गया लेकिन क्या हमें ये पता है कि उनके numbers क्या थी, उनका blood pressure क्या था, उनका blood sugar level क्या था, उनका lipid profile क्या था, obviously not तो इसका समाधान ये है कि जिम जॉइन करने से पहले आपको अपने heart की condition पता होनी चाहिए hospital जाओ और एक ECG test होता है उसके माध्यम से अपने heart की checking कराओ अगर ECG test के बाद doctors आपको बोलें कि आपको heart condition है, या फिर genetical factors हो जैसे आपकी family में किसी को heart attack हुआ है, तो make sure कि आप limit में ही physical activities कर रहे हो सिर्फ physical activities ही नहीं, इस case में आपको हर चीज का ध्यान रखना है जैसे इस case में आप gym जाने से पहले pre-workout लेना भी avoid करें pre-workout में caffeine की मात्रा काफी जादा है और problem multiply हो सकती है अगर आपको heart condition नहीं है और genetic problem भी नहीं है, आप totally fit हो तो उस case में भी आपको एक condition में gym में heart attack आ सकता है और वो है एक दूसरे की hold करना gym में घुसते ही आपने देखा right side में दोस्त intense workout कर रहा है left side में crush workout कर रही है और अपनी मरदान की साबित करने के लिए आपने 40-40 के dumbbells उठाए और सीधा incline dumbbell bench press पर ले लिए इस बेवकुफी भरी हरकत से आपकी heart muscles पर unexpected load आएगा और arteries के walls के रप्चर होने के chances भढ़ेंगे वो इसलिए क्योंकि gym में बुसते ही क्या आपने stretching की? No क्या आपने warm up किया? No अगर intense workout कर रहे हो तो अपनी body को उसके लिए prepare तो करो arteries block होने से heart attack हो रहे हैं और heart condition ना हो तो gym जाने से heart attacks नहीं आते ये दोनों बाते आपको अच्छे से समझ आ गई इस वीडियो में last bus अब हमको ये समझना है कि young indians में coronary artery में ये जो fatty substances और cholesterol यानी plague इखटा हो रहा है इसको कैसे रोकें? अगर इसका समझान मिल जाए तो heart attack की tension खतम खेर, देखो doctors का कहना है कि coronary arteries में इस plague के पीछे तीन चीजों का हाथ है मेरी table पे रखी ये तीनों चीज़े आप देख रहे हो nutritional language में इनको three white poisons बोला जाता है और tension की बात ये है कि ये हमारी eating habits का एहम हिस्सा बन चुकी है और ये तीनों चीज़े हैं salt यानी नमक, refined sugar यानी चीनी और तीसरे नमर पे है मैदा एक study suggest करती है कि किसी भी condition में एक इनसान को एक दिन में 5 ग्राम से जादा नमक नहीं खाना चाहिए लेकिन bad news ये है कि reports के अनुसार Indians on an average एक दिन में 11 ग्राम salt खा रहे हैं जो की prescribed limit के दुगने से भी जादा है similarly professional suggest करते हैं कि किसी भी condition में एक इनसान को एक दिन में 30 ग्राम से जादा चीनी नहीं खानी चाहिए हाहा 30 ग्राम, 30 ग्राम तो हम दो बार के चाय में निप्टा देते हैं और रही बात मैदा की, तो मैदा तो literally आपके digestive system में चिपकता है nutritional language में मैदा को glue of the gut बोला जाता है कारण, कारण ये है कि मैदा में कोई nutritional और food value तो है नहीं क्योंकि इसकी processing के time fibers तो निकाल लिये जाते हैं इसे खाते ही, जाके ये आपके intestine में चिपकेगा आपके digestive system को slow down करेगा वो अलग और fat भड़ाएगा वो अलग अरे मैदा तो फिर भी purely कचरा है आयूरवेदा में तो ये तक भी mentioned है कि regular basis पर तो white rice और गेहू भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इनके भी regular consumption से मेद रोग और obesity भणने के full chances रहते हैं इस point को biological आप ऐसे समझो कि जब आप sugar और express carbohydrates consume करते हो जैसे processed fruit juices, cold drinks, मिठाईयां और processed sugar etc तो आपकी body में sugar लेवल अचानक से उपर जाता है लेकिन उस समय body को इतने sugar की need है नहीं तो body insulin secret करना शुरू कर देती है जो उसे fat में convert कर देता है यही कारण है कि बाबरामदेव आपको इतने सालों से चिला चिला के समझा रहे कि इस गुलाब जामुन और बंगाली मिठाई का 95% आपकी body के अंदर जाके fat में ही convert होना है और अगर आप लगातार खाओगे तो बहार से देखने में तो सिर्फ 8 months pregnant दिखोगे लेकिन अंदर से pain kriyas में सूजन आएगी और gradually diabetes के रास्ते भी खुल जाएंगे salt, sugar और मैदा की बुराईयां सुनने के साथ आप ये भी अच्छे से समझ लो कि Americans या दूसरे देश वाले कोई दूत के दुले हुए नहीं हैं modern lifestyle ही ऐसी है कि पूरी दुनिया ही कच्रा खाने में लगी हुई है लेकिन फिर भी इंडियन्स को heart attack इसलिए जादा आ रहे हैं क्योंकि इंडियन्स के साथ genetic issues भी हैं हमारे genetic predisposition की वज़े से इंडियन्स में heart attack के chances western countries के मुकाबले 3 गुना जादा है Japanese के मुकाबले 6 गुना जादा है और Chinese के मुकाबले 20 गुना जादा है कहने का ताथपर यह है कि हम already एक loaded gun है और उसको stressful life, smoking, alcohol, improper sleep, नमक, चीनी और मैदा वाली western lifestyle के साथ combine किया जाए तो दिल पे गोली चलेगी ही चलेगी रही बात मेडिकल लेंग्वेज में myocarditis बोलते हैं कोरोना वैक्सीन लगने से किसी को heart attack तक आ जाए ऐसे cases सामने नहीं आए हैं लेकिन अगर आप मुझसे personally पूछते हो कि मैं इस बात पर कितना भरुसा करूँगा तो मेरा answer है रत्ती भर भी नहीं यह billion dollars medical industry के drug mafias आपके सामने वो ही reports और studies बूट करवाएंगे जिन से इनको नुकसान ना पहुंचे फाइनली आप समझ चुके हो कि heart attack से बचने के लिए यह छे really really important बातें आपको ध्यान रखनी हैं लेकिन इस सबसे ज़्यादा ज़रूरी है यह साथवी बात कान खोल के सुनो heart experts क्या बोल रहे हैं खेर reports बताती हैं कि heart attack के पहले एक घंटे में 30% लोगों की जान चली जाती है और 8-10 मिनट के अंदर brain में permanent damage तक हो सकता है लेकिन यह दौनों ही चीज़े रोकी जा सकती है अगर आपको यह पता है कि CPR कैसे देते हैं इनफेक्ट CPR देते वक्त कई बार तो ribs भी टूट जाती है और डॉक्टर्स यह भी कहते हैं कि ribs टूट भी जाएं तो भी CPR चालू ही रखना है खेर अगली वीडियो में CPR देना सिखाऊंगा लेकिन रुको इस वीडियो पर क्लेक करके ध्यान से समझो कि smoking करने से धीरे धीरे lungs और heart कैसे damage होते हैं